पहली पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है। धीरे धीरे प्यार सिखाता है यही, हंसाता है यही यही रुलाता है। Dil tu pagal hai, दिल दीवाना है, dil tu pagal hai, दिल दीवाना है। अरे रे अरे ये क्या हुआ, कोई न पहचाना। अरे रे अरे बन जाए ना कहीं कोई अफसाना। अरे भोली सी सूरत, आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए, आए हाय। एक झलक दिखलाए, कभी कभी आंचल में छुप जाए, आए हाय। मेरी नजर से तुम देखो तो यार नजर वो आए, भोली सी सूरत, आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए। मर जाना था ये भेद नहीं था खोलना, ओ ढोलना ओ ढोलना। कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना। चांद ने कुछ कहा रात ने कुछ सुना, तू भी सुन बेखबर प्यार कर ओ प्यार कर। आई है चांदनी मुझसे कहने यही, आई है चांदनी मुझसे कहने यही, मेरी गली मेरे घर प्यार कर ओ प्यार कर।
अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Adnan Raza Official YouTube channel and yet another vlog about the music review. और आज जिस मूवी का म्यूज़िक रिव्यू हम पेश करने जा रहे हैं उस फिल्म का नाम है dil tu pagal hai। यकीनन ये नाम आपने सुना भी होगा और ये फिल्म भी बहुत से लोगों ने देखी होगी, इसका म्यूज़िक तो लाजमी सुना होगा आपने। 1997, 1997 की ब्लॉकबस्टर मूवी 30 अक्टूबर 1997 को ये फिल्म रिलीज़ हुई। यश राज जो है प्रोडक्शन हाउस के थ्रू ये फिल्म रिलीज़ हुई और इस फिल्म के डायरेक्टर थे यश चोपड़ा, जो इससे पहले डर और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे जैसी बड़ी फिल्में कर चुके थे। तो लोगों के लिए ये फिल्म ऑलरेडी रिलीज़ से पहले ही बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव थी। इस फिल्म से मुतल्लिक सारी मालूमात हम आपको देंगे, इस फिल्म के सारे गाने मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की म्यूज़िकल इन्फॉर्मेशंस भी मिलती रहें और मेरे गाने सुनने का भी आपको मौका मिले। तो चलते हैं जनाब dil tu pagal की तरफ। और dil tu pagal hai film release हुई 30 अक्टूबर 1997 को। डायरेक्टर थे जनाब इसके यश चोपड़ा, म्यूज़िक दिया इसका उत्तम सिंह ने, इनके बारे में भी कुछ डिस्कस हम करेंगे। और लेबल था वाई आर एफ यानी यश राज फिल्म्स। लिरिक्स इसके दिए जी आनंद बख्शी साहब ने। इस फिल्म का टोटल बजट जो था वो था 90 मिलियन, 9 करोड़ में ये फिल्म बनी और उसके बाद वर्ल्ड वाइड जो है इसने 11 करोड़ छियासी लाख का बिज़नेस किया, जो उस साल की सबसे बड़ा जो था वो हिट साबित हुआ, हाईएस्ट ऑफ 1997। फिल्म जो थी वो 245 स्क्रीन्स पर, 245 स्क्रीन्स पर जो है वो लगाई गई जब ये फिल्म रिलीज़ हुई। और इस फिल्म से मुतल्लिक कुछ दिलचस्प बातें ये भी हैं जिन जिनको आपने पहले शायद ना सुना हो कि इस फिल्म के पहले नाम जो थे वो मुख्तलिफ़ सोचे गए। मसलन इस फिल्म का पहले नाम सोचा गया मैंने तो मोहब्बत कर ली, फिर इस फिल्म का नाम सोचा गया तेवर, फिर इस फिल्म का नाम सोचा गया मोहब्बत कर ली, फिर इस फिल्म का नाम सोचा गया कोई लड़की है, जो इस फिल्म का एक गाना भी था कोई लड़की है जब वो हंसती है। तो यश चोपड़ा साहब ने सोचा कि इसको इस फिल्म का टाइटल बनाया जाए, लेकिन इससे बरक्स इस फिल्म का जो नाम सेलेक्ट हुआ वो हुआ dil tu pagal hai, जो I think very right decision था, क्योंकि इस फिल्म की स्टोरी से मुतल्लिक अगर चला जाए, इस स्टोरी को देख के चला जाए तो ये नाम बहुत ही सूटेबल था। अब इस फिल्म की कास्ट के मुतल्लिक आपको बताता चलूँ तो इस फिल्म में जी सुपर हिट जो उस दौर की एक्ट्रेस माधुरी दीक्षित थीं और उनके साथ थे शाहरुख ख़ान और साथ थीं करिश्मा कपूर और अक्षय कुमार भी इस फिल्म में मौजूद थे। अब मज़ीद डिटेल आपको मैं बताता चलूँ कि इस फिल्म में जो पहले माधुरी दीक्षित का जो रोल था वो श्रीदेवी को ऑफ़र किया गया, लेकिन उन्होंने इस रोल को करने से इनकार कर दिया। उसके बाद फिल्म माधुरी दीक्षित को दी गई एज ए लीड रोल। और सेकंड जो रोल था वो जो साइड रोल था करिश्मा कपूर का, उसमें फर्स्ट चॉइस करिश्मा कपूर डेफिनेटली नहीं थी। उसमें काफ़ी ज़्यादा चॉइसेस थी जिनमें से <clears throat> पहले मनीषा कोइराला को अप्रोच किया गया, जूही चावला को अप्रोच किया गया इस रोल के लिए, लेकिन जूही चावला ने ये कहकर इनकार कर दिया क्योंकि वो इससे पहले ऑलरेडी मेन रोल्स कर चुकी थी डर मूवी में, यश राज फिल्म्स में, तो वो सेकंड लीड पे नहीं काम करना चाह रही थी। और बहुत सी एक्ट्रेसेस ने इसी वजह से इनकार किया क्योंकि मेन पे माधुरी दीक्षित को लिया गया था और वो लीड पे ही काम करना चाहती थी। उसके अलावा ये रोल ऑफ़र किया गया जनाब काजोल को ऑफ़र किया गया, रवीना टंडन को भी ऑफ़र किया गया, लेकिन उन्होंने भी सेकंड लीड करने से इनकार कर दिया और रवीना उस वक्त अपने करियर के इख्तिताम की तरफ जा रही थी। उसके बाद उर्मिला को ये रोल दिया गया, उन्होंने शूटिंग के लिए भी आई, वो एक दिन की शूट भी हुई, लेकिन उसके बाद ये फिल्म को वो छोड़ के चली गई और इन दी एंड डिसाइड हुआ कि जी फिल्म का ये रोल करिश्मा कपूर करेंगी और उनकी लाइफ के लिए ये बड़ा ही अहम साबित हुआ क्योंकि इस रोल पे उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला। और <clears throat> इस फिल्म की एक और मज़ेदार बात है कि इसमें आप बैकग्राउंड में शाहिद कपूर को भी देख सकते हैं एज ए बैकग्राउंड डांसर। और उस वक्त एज ए बैकग्राउंड डांसर जो गाना था कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक, उसमें भी, और जो इस फिल्म का फर्स्ट सॉन्ग था उसमें भी उनको एज ए बैकग्राउंड डांसर आप देख सकते हैं। <clears throat> Shahrukh Khan और माधुरी दीक्षित इससे पहले अंजाम और कोयला फिल्में रिलीज़ हो चुकी थी जो बड़ी अच्छी चली थी, तो ये उनकी इकट्ठी ये तीसरी फिल्म थी। और यश चोपड़ा के साथ डर और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के बाद शाहरुख खान की ये तीसरी मूवी थी।
अच्छा, इस फिल्म से मुतल्लिक एक और मज़ेदार बात कि आपने देखा होगा इस फिल्म में करिश्मा कपूर डांस करते हुए इंजर्ड भी हो गई थी। तो ये रियल वाक़या भी है कि फ़िल्म की डांस रिहर्सल्स के दौरान करिश्मा कपूर इंजर्ड हो गई थी और वो उसी हॉस्पिटल में गई थी जिस हॉस्पिटल में इसको दिखाया गया। यानी कि जो रियल बात थी उसको स्टोरी का भी हिस्सा बना दिया गया और वो बड़ा अच्छा खूबसूरत साबित हुआ। और अक्षय कुमार को जी लिया गया इस फिल्म के साइड रोल में, सेकंड लीड में, और यश चोपड़ा के साथ और शाहरुख के साथ उनकी ये पहली फिल्म थी। इस फिल्म में इससे पहले उन्हें जैकी श्रॉफ को इस रोल में लिया गया था, लेकिन बाद में उसके बरक्स डिसाइड किया गया कि अक्षय कुमार को रखा जाए। अक्षय कुमार उस वक्त अपनी जो करियर की तनज़ुली की तरफ जा रहे थे, उनकी काफ़ी सारी फिल्में फ्लॉप हो चुकी थीं, तो बहुत से लोगों ने ये मशवरा दिया कि अक्षय कुमार को ना रखा जाए और यश चोपड़ा को से कहा कि आपकी फ़िल्म जो है वो नेगेटिविटी की तरफ जा सकती है अगर आप अक्षय कुमार को इस फिल्म में रखेंगे। और अक्षय कुमार जो है वो अभी क्योंकि अपने करियर के उस साइड पे जा रहे हैं कि वो उनकी लगातार फ्लॉप फिल्म्स आ रही हैं, तो वो आपकी फ़िल्म को अफेक्ट कर सकते हैं, इसलिए फ़िल्म की प्रमोशन में भी अक्षय कुमार को दूर रखा गया और बजट भी उनको कम दिया गया, जिस पे वो नाराज़ भी हुए। लेकिन यश चोपड़ा ने फिर ये कहा कि जिस करियर के जिस हिस्से में आप हैं, यश चोपड़ा और यश राज फिल्म्स के अंडर काम करना ही आपके लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो इस बात पे अक्षय काफ़ी नाराज़ हुए। दस साल तक उन्होंने ना शाहरुख खान के साथ काम किया और ना यश राज फिल्म्स के साथ काम किया। दस साल बाद हे बेबी मूवी में उन्होंने दोबारा से यश राज फिल्म्स के बैनर के नीचे काम किया। अच्छा, इस फिल्म से मुतालिक कुछ एक और बात है कि फ़िल्म के बाकी सारे गाने तो रिलीज़ हुए, लेकिन एक गाना जो कुमार सानू ने गाया था, जो उस वक्त के बड़े ही टॉप सिंगर्स जा रहे थे और बहुत ही मेन लीड पे थे, कितनी है बेकरार ये चंदा की चांदनी, और ये कुमार सानू और लता मंगेशकर ने गाना गाया था, लेकिन ये गाना रिलीज़ नहीं हो सका और उस वक्त ये जो है वो इवन एल्बम का पार्ट भी नहीं था। ये बाद दो हज़ार आठ में ये गाना फिर जो है वो रिलीज़ हुआ, किसी और एल्बम के साथ इसको एक गाना ऐड किया गया। फिल्म फेयर अवार्ड्स की बात की जाए तो इस फिल्म को बहुत से अवार्ड्स मिले। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला, बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला, बेस्ट म्यूज़िक डायरेक्टर का अवार्ड मिला, बेस्ट आर्ट डायरेक्टर का, बेस्ट डायलॉग्स का, यानी कि बहुत सारे अवार्ड्स इस फिल्म ने जीते। आ, बात करते हैं जनाब इस फिल्म के म्यूज़िक से मुतालिक, और इस फिल्म का म्यूज़िक दिया उत्तम सिंह ने। और उस वक्त के दौर में जब जतिन ललित, अनु मलिक, नदीम श्रवण का दौर था और मैक्सिमम प्रोड्यूसर्स जो है इन्हीं लोगों के साथ काम कर रहे थे, उस वक्त चूज़ किया यश राज फिल्म्स ने उत्तम सिंह को, जो कि बहुत ही कमाल के वायलिनिस्ट थे पहले, और उन्होंने एज ए वायलिनिस्ट भी काम किया। और उनका जो पेयर बनाया गया लिरिसिस्ट के आनंद बख्शी के साथ, आनंद बख्शी भी बहुत बड़ा नाम, वो ऑलरेडी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के गाने लिख चुके थे जो बहुत बड़े हिट साबित हुए। तो हम बात करते हैं सबसे पहले जनाब उत्तम सिंह साहब के बारे में कि उत्तम सिंह कैसे म्यूज़िक कंपोज़र थे और वो कैसे इस फील्ड में भी आए, थोड़ा सा इस डिटेल में भी हम बात करेंगे। उत्तम सिंह के बारे में आपको बताता चलूँ कि उत्तम सिंह जो थे वो शुरू में वायलिन प्लेयर थे और एज़ म्यूज़िक अरेंजर भी वो काम करते रहे डिफरेंट म्यूज़िक कंपोज़र्स के साथ और आर डी बर्मन के साथ उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया और उनके गानों में बहुत सा वायलिन बजाया। जिनके मशहूर गानों की अगर बात की जाए तो चुरा लिया है तुमने और दो लफ्ज़ों की है, ये दोनों गानों में जो फेमस गाने थे इन्होंने ही वायलिन बजाया। उसके बाद वो जो है वो एज ए कंपोज़र काम करना चाहते थे तो उत्तम जगदीश जगदीश को उन्होंने अपने साथ एक और कंपोज़र थे उनके साथ अपना पेयर बनाया और एज म्यूज़िक कंपोज़र काम किया। दस साल तक उन्होंने इकट्ठे काम किया। उसके बाद जगदीश की डेथ हो गई, जिसके बाद फिर उत्तम सिंह ने अकेले काम करना शुरू किया। और एज ए कंपोज़र जब उन्होंने अकेले काम किया तो उन्होंने बड़ी अच्छी अच्छी फिल्में दी, जिनमें वारिस, पिंजर, दुश्मन, बागबां और गदर एक प्रेम कहानी और बड़ी अच्छी अच्छी मूवीज़। उत्तम सिंह का जो म्यूज़िक का स्टाइल था वो बाकी कम उस वक्त के कंपोज़र से थोड़ा सा हट के था, यानी ट्रेडिशनल जो मार्केट का म्यूज़िक है उस तरह का म्यूज़िक वो नहीं देते थे। दिल तो पागल का म्यूज़िक आप सुने तो बड़ा मॉडर्न आपको लगेगा, लेटेस्ट लगेगा। जो उसकी बीट्स यूज़ की गई, जो उसमें रिदम्स यूज़ की गए, वो नॉर्मल रिदम्स से बिल्कुल हट के थे। हर गाना और जब बजता था तो वो नज़र आता था कि ये कुछ अलग है इसमें। तो उत्तम सिंह ने अपना आप मनवाया और as a best music composer उन्होंने इस फिल्म में एज ए बेस्ट कंपोज़र का फिल्म फेयर अवार्ड भी जीता, जो बहुत बड़ी बात थी। फिल्म का जो लिरिक्स लिखे जनाब आनंद बख्शी साहब ने, जो जुलाई उन्नीस सौ आनंद बख्शी साहब के बारे में जो बेस्ट थिंग है कि वो उनका ताल्लुक़ मेरे शहर से था और रावलपिंडी से उनका ताल्लुक़ था। 1930 में वो रावलपिंडी में पैदा हुए। उसके बाद जब पार्टीशन हुई तो वो यहाँ से जो है वो मुंबई की तरफ I think shift हो गए। बहुत बड़ी बड़ी हिट फिल्में उन्होंने दी, जिनमें अगर नाइन्टीज़ की बात की जाए तो दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, परदेस, मोहब्बतें, दुश्मन, ताल, यादें। दो हज़ार एक में उनकी फ़िल्म ये रिलीज़ हुई। दो हज़ार दो में उनकी डेथ हुई, लेकिन आनंद बख्शी साहब का नाम जो है वो हमेशा याद रखा जाएगा। सब कॉन्टिनेंट के लिरिसिस्ट में आनंद बख्शी साहब का एक बहुत बड़ा नाम है और अब मैं भी उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। बड़ा खूबसूरत उनका जो था हमेशा लिरिक्स होते थे और हर फिल्म के गाने उन्होंने बड़े ही खूबसूरत लिखे। जिन फिल्मों का मैंने ज़िक्र किया, यकीनन अगर आपने इनके गाने सुने हो तो आपको अंदाज़ा होगा कि लिरिक्स कितने ही खूबसूरत थे। अब जनाब चलते हैं इस फिल्म के गानों की तरफ और इस फिल्म के गाने तो बहुत ही कमाल थे। पूरा एल्बम अगर आप सुनें तो कहीं भी आपको फॉरवर्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जनाब। और बहुत ही बड़ा ब्लॉकबस्टर इसका जो था म्यूज़िक भी हिट साबित हुआ। दिल तो पागल फिल्म में ग्यारह ट्रैक्स थे और इस ये जब ये फिल्म रिलीज़ हुई तो एक करोड़ पच्चीस लाख कैसेट्स इसकी फ़रोख्त हुई और 1997 की ये सबसे बड़ी हिट साबित हुई। और इस फिल्म का म्यूज़िक ऑलरेडी लोगों ने सुन लोग सुन चुके थे, फिल्म का म्यूज़िक हिट हो चुका था, जिसने बहुत ज़्यादा मदद दी इस फिल्म के जो है वो कामयाब होने में। और फिल्म के म्यूज़िक की अच्छी बात यह कि इस फिल्म में क्योंकि वो जो कैरेक्टर्स थे वो डांसर्स भी थे, तो इस फिल्म का म्यूज़िक बनाने में और भी मज़ा आया होगा उत्तम सिंह को, क्योंकि ऑलरेडी जो कैरेक्टर्स थे वो ऐसे थे कि वो म्यूज़िकल थे, तो और ज़्यादा जो है वो म्यूज़िक का जो था वो वाइड हो गया, आप एक्सपेरिमेंट उसको और अच्छे तरीके से इसमें कर सकते थे। और इस फिल्म का जो टाइटल सॉन्ग जो गाया था वो है जी उदित नारायण और लता मंगेशकर जी ने गाया था। उत्तम सिंह लता जी के बहुत बड़े फ़ैन थे और शुरू से ही उनको जो है वो लता जी बहुत पसंद थी। तो इस फिल्म के सारे गाने उन्होंने लता जी से गवाए। और लता जी के बारे में आपको बताता चलूँ कि ये मेरे ख्याल में लास्ट मूवी होगी जिसका कंप्लीट गाने उन्होंने गाए और उसके बाद उन्होंने इक्का दुक्का तो फिल्में वो गाती रहीं, लेकिन कंप्लीट सॉन्ग्स I think बहुत कम मूवीज़ में उन्होंने इस तरह गाए होंगे। तो इस फिल्म का जी टाइटल सॉन्ग है पहला dil tu pagal hai dil deewana hai, and the song is
पहली पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है, धीरे धीरे प्यार सिखाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है। dil tu pagal hai, dil deewana hai, dil tu pagal hai, dil deewana hai. इस दिल की बातों में जो आते हैं वो भी दीवाने हो जाते हैं, मंजिल तो राही ढूंढ लेते हैं, रास्ते मगर खो जाते हैं। dil tu pagal hai, dil deewana hai, dil tu pagal hai, dil deewana hai.
Next गाने की तरफ चलते हैं जी। नेक्स्ट सॉन्ग है अरे रे अरे ये क्या हुआ, और इस गाने को गाया उदित नारायण और लता मंगेशकर ने, एंड द सॉन्ग इज़
अरे रे अरे ये क्या हुआ, कोई न पहचाना, अरे रे अरे बन जाए ना कहीं कोई अफसाना, अरे रे अरे ये क्या हुआ, कोई न पहचाना, अरे रे अरे बन जाए ना कहीं कोई अफसाना। हाथ मेरा थाम लो साथ जब तक हो, बात कुछ होती रहे बात जब तक हो, सामने बैठे रहो तुम रात जब तक हो। अरे रे अरे ये क्या हुआ, कोई न पहचाना, अरे रे अरे बनता है तो बन जाए अफसाना।
और बहुत खूबसूरत गाना जी, भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए आय हाय। मेनली इस गाने को गाया उदित नारायण ने और क्या एक्सप्रेशन और क्या फील के साथ गाया। बीच में लता जी भी इस गाने में उन्होंने भी गाया, एंड द सॉन्ग इज़
भोली सी सूरत आंखों में मस्ती आए हाय, अरे भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए, आए हाय। एक झलक दिखलाए कभी कभी आंचल में छुप जाए, आए हाय। मेरी नजर से तुम देखो तो यार नजर वो आए, भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए, आए हाय। हम्म, लड़की नहीं है वो जादू है और कहाँ क्या जाए, रात को मेरे ख्वाब में आई वो जुल्फे बिखराए, आंख खुली तो दिल चाहा फिर नींद मुझे आ जाए, बिन देखे ये हाल हुआ देखूं तो क्या हो जाए, भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए, आए हाय। एक झलक दिखलाए कभी कभी आंचल में छुप जाए, आए हाय।
फिल्म के गानों से मुतालिक बात की जाए तो फिल्म के गाने शूट भी बहुत खूबसूरत हुए और जो ड्रेसेस, स्पेशली माधुरी के ड्रेसेस जो थे, कॉस्ट्यूम्स बड़े ईस्टर्न और बड़े खूबसूरत। और फिल्म के गाने मुख्तलिफ़ जगहों पे शूट किए गए। फिल्म का एक, एक दो सॉन्ग्स जो है वो जर्मनी में शूट किए गए, स्विट्ज़रलैंड में भी सॉन्ग्स जो हैं इसके शूट हुए और बड़ा अच्छा जो है वो स्क्रीन पे इस फिल्म का जो इम्पैक्ट आया। और अब जिस गाने की तरफ मैं जा रहा हूँ, ढोलना, ये मेरे फेवरेट सॉन्ग्स में से है। अंडररेटेड है थोड़ा, बहुत ज़्यादा लोग, लोगों ने इसको नहीं सुना, लेकिन मेरे फेवरेट्स में से, क्योंकि इसमें जो रिदम यूज़ हुए हैं और जो इसमें पंच है गाने में और जो परफॉर्मेंस है शाहरुख और माधुरी की, उसके क्या कहने हैं। एंड द सॉन्ग इज़
कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना। कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना। मर जाना था ये भेद नहीं था खोलना, ओ ढोलना ओ ढोलना। कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना। दो चार कदम पे तुम थे, दो चार कदम पे हम थे, हम्म, हम्म, दो चार कदम पे तुम थे, दो चार कदम पे हम थे, दो चार कदम ये लेकिन सौ मीलों से क्या कम थे। फिर उस पे कदम कदम पे दिल का डोलना, हाय डोलना ओ ढोलना। कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना।
एक और बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग जी, चांद ने कुछ कहा रात ने कुछ सुना, तू भी सुन बेखबर प्यार कर हो प्यार कर।
हे हे ओ हो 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 हो, चांद ने कुछ कहा रात ने कुछ सुना, चांद ने कुछ कहा रात ने कुछ सुना, तू भी सुन बेखबर प्यार कर ओ प्यार कर। आई है चांदनी मुझसे कहने यही, आई है चांदनी मुझसे कहने यही, मेरी गली मेरे घर प्यार कर ओ प्यार कर। क्या कहूँ क्या पता बात क्या हो गई, दिल लगी है मेरे साथ क्या हो गई, एक इशारा है ये दिल पुकारा है ये, एक इशारा है ये दिल पुकारा है ये, इसे चुराना नजर प्यार कर ओ प्यार कर। हे हे आहा।
इस फिल्म का पहला पहला सॉन्ग था जनाब ले गई ले गई दिल ले गई ले गई। ये गाना आशा भोसले जी ने गाया और उनका साथ दिया उदित नारायण ने। और इसके अलावा एक और गाना था जी एक दूजे के वास्ते, और बाकी कुछ सैड वर्जन्स भी थे सॉन्ग्स के जो इस फिल्म में यूज़ किए गए। एक गाना जो मैंने आपको बताया जो फिल्म में जो ट्रैक्स जो थे उसमें वो शामिल नहीं था, 2008 में उसको रिलीज़ किया गया। लेटेस्ट वो कुमार सानू ने गाया था। बाकी सब गाने इस फिल्म के उदित नारायण ने गाए थे। और उदित नारायण जो थे नाइन्टी सेवन के बाद फिर उन्होंने ग्रिप कर ली और फिर वो हर फिल्म में जो है वो, क्योंकि हर हीरो के ऊपर उनकी आवाज़ सूट करती थी और बेस्ट प्ले बैक सिंगर थे उस दौर के। और कुमार सानू कंटिन्यूसली अवार्ड्स भी ले रहे थे और कंटिन्यूस बहुत ज़्यादा काम भी कर रहे थे। लेकिन I think 97 के बाद थोड़ा सा डिक्लाइन फिर कुमार सानू का भी स्टार्ट। ये था जनाब आज का रिव्यू फिल्म dil tu pagal hai के मुतालिक, और यकीनन आपको पसंद आया होगा। अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो ज़रूर लाइक कमेंट कीजिएगा और मज़ीद आप बताइएगा कौन सी मूवी के आप जो है वो म्यूज़िक रिव्यू देखना चाहते हैं और मेरी आवाज़ में किस फिल्म के आप गाने सुनना चाहेंगे। कोशिश तो ये होती है कि वो फिल्में जो आपको यकीनन पसंद होंगी और जिनका म्यूज़िक बहुत अच्छा है, पहले मैं उनका रिव्यू करूँगा और उसके बाद आपकी जो चॉइसेस हैं उनको भी मद्देनज़र रखा जाएगा। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।